पूरे इतने लंबे चोड़े भासन के दौरान बेरोजगारी और महंगाई की कोई सब्द सुनने को नहीं मिला है यह कैसे घटेगा कैसे इससे सरकार लड़ पाएगी यह इस बजट में नहीं दिख रहा है और इस बजट में और एक खास बात यह है कि यह पूने तीन घंटे के दौराद वित मंत्री जी ने यह नहीं बताया कि किस सेक्टर में कितने पैसे खर्च किये जाएंगे किस के लिए खर्च किये जाएंगे कहां खर्च किये जाएंगे कहीं यह चीजें देखने को नहीं मिला और मिडल क्लास के लोगों के लिए जो हमेशा से बजट को टक टक ही लगाये देखते हैं अपनी जेबे टटोलते हैं अपने जेबे देखते हैं उन्हें मामली सा टैक्स रेट में राहत दिया गया है लेकिन इसके इतर जो कई जगों पर उनको टैक्स रिलीफ मिला करता था वो सभी काट दिये गये वो सभी समाप्त कर दिये गये कुल मिला करके मध्वरगी भी आज मुझे लगता है इस बजट से उनको भी हतासा ही मिलेगा इस बजट में ना दिसा दिखा ना द्रिश्टी दिखा हर साल की भाते इस वार भी पुझी पतियों को राहत देनी की बात कर रही है लेकिन किसान मजदूर के लिए रहात देने में इनकी आर्थविवस्था बिगड़ जाती है मुझे लगता है इस बजट के माध्यम से किये भारती जनता पार्टी का बजट नहीं बलकि भारती बिजनेस्मेन पार्टी की ये बजट